इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हमारा लेसन बी दी बेस्ट ओफ वट एवर यू आर और इस लेसन के आप लोग पढ़ेंगे इस वीडियो में कुछ इंपर्टेंट क्वेस्टेंज एंड आंसर चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स यह एक पोईम है और इस पोईम का क्वेस्टेंट नमबर वन जो है वो आपको इस तरह से भी आ सकता है Explain the following contrasting examples के यह जो कुछ examples मिसाले दी गई हैं इनका contrast करें यानि के इनका आपस में मवाजना करें A pine versus this scrub के pine यानि के सनोबर के दरखत का जारी के साथ मवाजना करें A tree versus a bush एक दरख का एक बुश जो चोटी जारी होती है उसके साथ मवाजना करें A bush versus a bit of grass और एक बुश का जारी का घास के टुकड़े के साथ मवाजना करें A musky versus a base के बड़ी मच्छी जो मच्छी है उसका एक चोटी मच्छी बेस से मवाजना करें A highway versus a trail के एक बड़े रास्ते का छोटे रास्ते से मवाजना करें तो इसका अंसर अगर ही आपको question आ जाता है पेपर में तो आपने कैसे attempt करना है मैं आपको इसका one by one करके बताती हूँ सबसे पहले है हमारे पास pine versus this scrub तो कैसे आपने इसको attempt करना है means that pine is a big and strong tree as compared to a scrub but size not matter कि यह जो pine है यानि कि सिनोबर का जो दरख्त है वो बड़ा भी होता है और बहुत मजबूत दरख्त भी होता है अगर हम उसको compared करें एक scrub से एक जाड़ी से but size not matter लेकिन शाइड ने हमें पौई में यही बताया है कि size जो है वो matter नहीं करता क्योंकि बड़ी जो चीज़ें हैं उनकी अपनी जगा होती है उनका अपना काम है और छोटी चीज़ों का अपना काम है तो इसका आपने इस तरह से compare करके लिखना है next है हमारे पास a tree versus a bush के एक बड़े तरह का चोटी ज़ाड़ी से अब मवाजना करें means that the tree is useful but bush also has its own purpose and importance कि इसका मतलब है कि जो दरख्त है उसकी अपनी एहमियत होती है और वो बहुत फाइदे मन भी होता है लेकिन इसके साथ साथ ज़ाड़ी जो है उसका अपने मकसद है और उसकी अपनी एहमियत है क्योंकि ज़ाड़ी अगर ना हो तो वादी इतनी खुबसूरत ना लगे चोटी ज़ाड़ीया अगर ना हो तो उसके बाद है हमारे पास a musky versus a base means that if you cannot be a musky be a base but the best one कि इसका मतलब यह है कि अगर आप एक बड़ी मचली नहीं बन सकते तो एक छोटी मचली बन जाओ लेकिन बेहतरीन बनो next step हमारे पास a highway versus a trail कि एक बड़ा रास्ता और एक छोटे रास्ता इनका मवादना करे means that trail is as useful as highway इसका मतलब यह है कि एक छोटा रास्ता जो है उतना ही फाइदामंद होता है जितना के बड़ा होता है everything has its own place हर एक चीज़ की अपनी ही एक जगा होती है और उसकी जगा कोई दूसरा नहीं ले सकता next step हमारे पास a bush versus a bit of grass के एक ज़ाड़ी का एक घास के टुकड़े से मवादना कीजिए means the bush has its own importance but grass also serves well इसका मतलब यह है के बुश की ज़ाड़ी की अपनी जगा एहमियत होती है लेकिन घास जो है वो अपने ही तरीके से खिदमत करता है means के उसकी अपनी importance होती है be the grass but put in the best efforts केते हैं घास ही बन जाओ लेकिन अपनी बेहतरीन कोशिशे जारी रखो अपनी बेहतरीन efforts कभी भी ना छोड़ो next question आप हमारे पास question number two what is more important according to the poet to be on top or to be the best and why discuss के आपके ख्याल में शायर के मताबिक क्या चीज होना सबसे एहमियत रखता है to be on top सबसे उपर होना या सबसे बेहतरीन होना and why और क्यूं discuss इस पर बहस करें तो friends जैसे कि हमने ये point पड़ी है कि author जो है वो ये नहीं चाहता कि top पर हो और हमेशा उपर ही रहे तो अब इसका answer आपने कैसे attempt करना है आपने लिखना है according to the poet it is not important to be on the top position कि शायर के मताबिक top position पर रहना सबसे important नहीं है rather to do your best regardless of the job you choose or engage in इसकी बजाए शायर के नजदीक ये चीज़ सबसे important है कि वो जॉब जो आपने चुनी हुई है या जिसमें आप बीजी है उसी काम में उसी जॉब में जो है आप अपना बेहतरीन सर्फ करें अपना the best दें उस काम को तो इसलिए author हमें इस poem के जरीए यही message convey करना चाह रहा है कि हम जो है best बने हमारा जो काम है उसके अंदर ना कि हम उपर top position पर जाना चाहें next question आप हमारे पास question number three next question हमारे पास है you may want to be a teacher, a doctor, an engineer or a business manager but remember there are thousands and thousands of teachers, doctors, engineers and business managers imagine any profession you would like to follow and say what would you do to be the best author क्या कह रहे है हम से के आप क्या बना चाहते हैं एक teacher या doctor या engineer या business manager क्या लेकिन आप याद रखें कि हमारे पास हजार हजारों की तादाद में teachers भी है, doctors भी है, engineers भी है और business managers भी है तो आपके लिए कहरें कि किसी भी profession को आप जो है उसका imagine करें उसका तसवर करें और उसके बारे में फिर आप क्या कहना चाहेंगे और आप उसमें किस तरह से बेहतरीन बनना चाहेंगे तो friends इसका answer में मैंने यहाँ पर एक teacher का लिखा है क्योंकि teacher बनकर आप अपने जो country है और nation है उसकी अच्छे से खिदमत कर सकते हैं यहां पर बहुत से पेशे हैं लेकिन मैं जो है वो एक उस्ताद बनना चाहूंगा या चाहूंगी क्योंकि यह बहुत ही काबले इज़त और इज़त वाला रिस्पेक्टिट परफेशन है teachers are called builders of nation उस्ताद जो हैं वो इस कौम की तामीर करने वाले कहलाते हैं कि वो अपने हातों से इस कौम की इस मिलत की तामीर करते हैं I want to serve my country and nation up to the best of my efforts और मैं अपने मुलक की और अपनी कौम की खिदमत करना चाहूंगा या चाहूंगी अपनी best efforts के जरिए अपनी सबसे बहतरीन कोशिशों के जरिए अब हमारे पास next और हमारा last question है Does the point mean that we should not try to reach the top and be content with what we are or where we are or does he mean something else discuss तो इसमें आफर हमें क्या कह रहे हैं कि क्या शायर का सिर्फ यही मतलब है कि we should not try to reach the top कि हमें top तक जाने पर top position तक जाने तक कोशिश ही नहीं करनी चाहिए या हमें हमारी जो position है जहां पर हम है वही तक मुतमें रहना चाहिए क्या ऐसा ही है या इसका कोई और मतलब है इस पर आप discuss करें तो friends जैसे कि हमने पढ़ा है पोई में author का मतलब यह नहीं है कि आप top पर जाने की effort ना करें या try ना करें सिर्फ और सिर्फ हो हमें ये message convey करना चाह रहे हैं कि जो जो आपके हाथ में है फिलहाल उसमें अपना the best use करें उसने हमें ये नहीं मना किया कि हम उपर तक top तक पहुँचने के लिए try ना करें तो इसका answer हम कैसे अब attempt करेंगे हम लिखेंगे इसमे no, नहीं the point does not mean that we should not try to reach the top कि शायर ने हमें ऐसा नहीं कहा कि हमें top तक बिलंदे पर जाने के लिए कोशिश नहीं करनी चाहिए actually he is of the opinion that we should always do our best वो असल में उसकी opinion या उसकी राए ये है कि हमें हमेशा से हमारा बेहतरीन इस्तमाल करना चाहिए अपना बेहतरीन देना चाहिए and try our best to do our job in the best possible way whatever our position is और हमें कोशिश करनी चाहिए best to do our job कि हमारी जो जॉब है हमारे हाथ में जो भी जॉब है चाहिए हम कोई छोटी जॉब ही करें उसमें हम अपना the best use करें in the best possible way और अपने मुमकिना तरीकों से whatever our position is के हमारी उसमें position जो कोई भी हो हमारा मकाम जो कुछ भी हो हम उसमें अपना the best use करें तो friends ये थे हमारे whatever the best के कुछ important questions and answers तो आपने इन्हें इसी तरह से अच्छे से prepare करनी है